हेलो दोस्तों, जैसा कि आपने यहाँ क्यूआईपी देखा होगा कि 4500 करोड़ का क्यूआईपी ले आ रही है कंपनी। तो यहाँ पे इसका क्या मतलब होता है उसे देख सकते हैं। QIP stand for qualify institutional placement के लिए है, और which is a way of company to raise money by selling shares other security qualify institutional buyer. तो यहाँ पे सेवन परसेंट का स्टेक कंपनी अपना सेल कर रही है और जो क्यूआईपी के थ्रू लाएगी। यहाँ देख सकते हैं जो क्यूआईपी ला रही है, क्यूआईपी क्या है, गुड है या बैड है स्टॉक के लिए, यहाँ समझ सकते हैं। If the QIP price is significant discount to the current price rate, मतलब कि जो उससे डिस्काउंट करके आता है, तो it may result and immediate decline in the stock price. However, जबकि इफ़ प्राइस नियर हो या फिर एबव हो प्राइस इस मार्केट प्राइस से, तो it can indicate confidence in the company future prospect और potential subsidize even boosting the share price. तो इसको भी ध्यान में रख सकते हैं। तो यहाँ पे जो हम Green energy के शेयर पे डिस्कस करने वाले हैं वो फाइनेंशियल के सेक्टर में काम करती है और मिड कैप है और यहाँ पे high risk है। तो वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो को पूरा देखें ताकि इस स्टॉक की कंप्लीट जानकारी आपको मिल सके। तो ज़्यादा समय न लेते वीडियो शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल Wow Invest में आपका दिल से स्वागत है। तो यहाँ कंपनी का देख सकते हैं पिछले एक साल में, चूंकि पाँच साल हुए भी नहीं है कंपनी को, तो पिछले एक साल में देख सकते हैं दो सौ तिरासी परसेंट का रिटर्न जनरेट किया है कंपनी ने। और वहीं चार्ट पैटर्न में देख सकते हैं कंपनी ने यहाँ पे दो सौ का जो हाई लगाया था उसके बाद से कंपनी में प्रॉफिट बुकिंग हुई और यहाँ पे गिरावट भी देख सकते हैं कितना कंपनी में हुआ है, अड़तीस परसेंट के करीब गिरावट दर्ज किया है कंपनी ने। और फिर यहाँ से कितना बेहतर मूवमेंट आया है आप देख सकते हैं, लगभग लगभग डबल कर चुकी है यहाँ से, मतलब यहाँ पे अगर इंटर किए होते आप तो डबल लगभग बना चुकी थी कंपनी। फिर फर्दर यहाँ पे देख सकते हैं गिरावट आई हुई है और आठ परसेंट गिरावट में ही कंपनी चल रही है जो कि उन्नीस से बीस परसेंट के करीब है। तो यहाँ पे फर्स्ट एस I P है तो आप विचार बना सकते हैं, बट ये वीडियो रिकमेंडेशन नहीं है, आप स्टडी करें और फिर जाकर के उसमें विचार बनाएं। तो रिन्यूएबल के सेक्टर में काम करती है, Green energy के सेक्टर में हम पूरा इसके बिजनेस प्रोफाइल को समझने का प्रयास करेंगे, बजट एलोकेशन वगैरह कितना है और क्या-क्या इसके लिए योजनाएं गवर्नमेंट ला रही है ताकि हर तरफ Green energy के लिए काम हो। और फर्दर यहाँ देख सकते हैं साल की शुरुआत से भी देख सकते हैं एक सौ उन्नीस परसेंट का रिटर्न बनाया है कंपनी ने और ये चार्ट पैटर्न भी यहाँ देख सकते हैं। फर्दर पिछले छः मंथ का देख सकते हैं, पिछले छः मंथ में भी कंपनी ने सतहत्तर परसेंट का रिटर्न जनरेट किया है। वहीं पिछले एक मंथ का देख सकते हैं, एक मंथ में पाँच परसेंट की गिरावट दिखा रहा है। पिछले एक दिन का भी देख सकते हैं, एक one point two four percent का रिटर्न जनरेट किया है कंपनी ने। तो सही मौका भी हो सकता है, इस पे भी आप ध्यान रख सकते हैं। बट ये है कि बिजनेस प्रोफाइल वगैरह समझ लें और कितनी होल्डिंग करनी है, हम फर्दर भी विचार बनाएंगे आगे कि ये शॉर्ट टर्म के लिए बेहतर है या फिर लॉन्ग टर्म के लिए। तो फर्दर ये देख सकते हैं अभी दो सौ तीस के रेट पे चल रही है कंपनी और यहाँ पे ये Indian renewable energy IREDA company है, IREDA का आप नाम जानते ही हैं, ये फाइनेंस प्रोवाइड करने का काम करती है। तो वो डिटेल हम फर्दर चेक करते हैं इसके बिजनेस प्रोफाइल में। यहाँ पे भी देख सकते हैं अबाउट में India, Indian renewable energy development क्या एजेंसी क्या कर रही है, was incorporated fully owned government of India enterprises under administrative control of the ministry of new and renewable energy के मिनिस्ट्री के तहत है। और यहाँ पे फोर्थ कमिंग क्या company was notified as public financial institutional and is also registered as a non deposit taking N B F C with R B I. R B I में ये एन बी एफ सी के तहत रजिस्टर्ड है। The company was establish for promotion, development and Commercialisation of new and renewable source of energy provide financial assistant provide करेगी ये एनर्जी वाली कंपनियों को। और यहाँ पे देख सकते हैं ये इफिशियंसी एंड कन्वर्जेशन प्रोजेक्ट के तहत काम करेगी। Government of India conferred and state क्या मिनी रत्न का अंडर कैटेगरी वन के तहत इसको IREDA को यहाँ दर्जा मिला हुआ है 2015 में। यहाँ मार्केट का देख सकते हैं इकसठ हज़ार करोड़ के करीब है और करंट प्राइस देख सकते हैं 230 का है, हाई इसने लगा है 310 का और लो देख सकते हैं पचास रुपये का है। तो हाई लो के बीच में का तो नहीं है, काफ़ी डिफरेंस है। स्टॉक का पी देख सकते हैं फोर्टी सिक्स करीब है, बुक वैल्यू यहाँ पे इकतीस रुपये आठ पैसे के करीब है। डिविडेंड कंपनी नहीं प्रोवाइड करती है। R O C and R O E दोनों देख सकते हैं ट्वेंटी प्लस नहीं है, तो उस चीज़ को ध्यान में रख सकते हैं। फेस वैल्यू यहाँ टेन का है, तो फर्दर जब भी कंपनी स्प्लिट करेगी तो उसका बेनिफिट आपको मिलेगा। वहीं पिछले एक साल के पचास दिन के डीएमए, दो सौ दिन के डीएमए को देख सकते हैं। दो सौ दिन के डीएमए को यहाँ पे कंपनी ने सपोर्ट लिया और यहाँ से यहाँ देख सकते हैं दो सौ दिन के डीएमए को फर्दर सपोर्ट नहीं लिया है कंपनी ने और पचास दिन के डीएमए के नीचे यहाँ ट्रेड किया है कंपनी ने, फर्दर ये सपोर्ट भी लिया है और एट प्रेजेंट उसके नीचे ट्रेड कर रही है, तो उस चीज़ को भी ध्यान में रख सकते हैं। तो वहीं फर्दर रेवेन्यू भी देख सकते हैं कंपनी का दो हज़ार इक्कीस में छब्बीस सौ, फिर यहाँ पे अट्ठाईस सौ करोड़, फिर यहाँ चौंतीस सौ करोड़ और देख सकते हैं उनचास सौ करोड़, फिर यहाँ पाँच हज़ार तीन सौ करोड़ के करीब गई है। तो बेहतर यहाँ से मूवमेंट कंपनी ने लाई है, जबकि अभी मार्च पच्चीस तक का डाटा आना बाकी है। वहीं यहाँ फाइनेंशियल मार्जिन भी देख सकते हैं कंपनी ने बाईस परसेंट का जनरेट कर रही थी, कहाँ यहाँ तैंतीस परसेंट के करीब जा चुकी है, तो ये भी बेहतर है। फर्दर यहाँ नेट प्रॉफिट में देख सकते हैं तीन सौ छियालीस करोड़ का था और जिसको इंक्रीज करके कंपनी तेरह सौ करोड़ के करीब अपना ले गई है नेट प्रॉफिट। तो तीन सौ, छः सौ, आठ सौ, यहाँ बारह सौ करोड़ के करीब नेट प्रॉफिट जनरेट किया कंपनी ने। अर्निंग पर शेयर भी उसी हिसाब से ग्रो हो रहा है। फर्दर यहाँ शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी प्रमोटर की होल्डिंग देख सकते हैं पचहत्तर परसेंट का था और यहाँ पे भी पचहत्तर परसेंट का होल्डिंग बना हुआ है। एफआई का देख सकते हैं यहाँ एक परसेंट था, एफआई इन्होंने अपना इंक्रीज किया है, दो परसेंट स्टेक किया है। डीआई ने अपना प्रॉफिट बुक किया है और पब्लिक ने भी अपना सेल किया है। तो यहीं से सात परसेंट प्रमोटर अपनी होल्डिंग को यहाँ सेल करेंगे, उसी के लिए पैंतालीस सौ करोड़ का क्यूआईपी आया हुआ है। फर्दर यहाँ बजट में भी देख सकते हैं, जब बजट एलोकेशन है एक सौ एक, एक सौ इक्यानवे बिलियन का for ministry of renewable energy के लिए, और वहाँ क्या ये ट्रांसमिशन करेगी अलग अलग एनर्जी के सेक्टर में और उनको वित्तीय फ़ायदा पहुँचाएगी। अब फर्दर यहाँ पे भी देख सकते हैं जो यूनियन बजट में क्या सिग्निफिकेंट Green energy में क्या क्या पॉइंट है, जैसे Green energy हाइड्रोजन मिशन में 600 करोड़ का यहाँ पे प्रोजेक्ट है। अब फर्दर देख सकते हैं जो बजट का प्रोविजन किया गया उसमें अलॉट किया गया सोलर पावर प्रोजेक्ट के लिए दस हज़ार करोड़ का, और जिसमें क्या पीएम मुफ्त बिजली योजना और इस तरह से हम योजनाओं पर भी अभी डिस्कस करेंगे तो उसमें भी बेनिफिट है। फर्दर रिन्यूएबल एनर्जी में देख सकते हैं, सकते हैं बजट एलोकेशन में 125 billion ministry of new and renewable energy को प्रोवाइड किया गया है। देख सकते हैं जो इंडिया है sir solar power subsidy scheme including क्या पीएम सूर्या घर करके है, जिसमें मुफ्त बिजली योजना है, 300 यूनिट बिजली मुफ्त मिलेगी। उसमें देख सकते हैं this scheme provides subsidy installed solar panel roof top. जब रूफ टॉप इंस्टॉल करते हैं तो उसके लिए आपको सब्सिडी भी गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी, जिसमें यहाँ देख सकते हैं सब्सिडी क्या तीस हज़ार वन के किलोवाट पे सिस्टम पे है और साठ हज़ार टू किलोवाट सिस्टम पे है। उसी तरह से अठहत्तर हज़ार करके यहाँ पे थ्री किलोवाट सिस्टम पे है। और फर्दर यहाँ देख सकते हैं जो इंडिया का green energy policy including number of targets और इनिशिएटिव क्या क्या कंपनी कर रही है। रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी इंडिया एम्स इंस्टॉल पाँच सौ वाट्स का है, जिसमें रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू 2030 तक का टारगेट रखा हुआ है। जिसमें देख सकते हैं नॉन फ्यूल से जो 50 परसेंट का है 2030 तक। तो एक्चुअली दोस्तों ग्लोबल वार्मिंग और जो ऊर्जा की ज़रूरत के हिसाब से अभी सोलर एनर्जी के थ्रू पूरा का पूरा कवर करने का प्रोग्राम किया जा रहा है, जिसमें विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी, इस तरह फर्दर गवर्नमेंट भी इसमें सपोर्ट करने का प्रयास कर रही है। तो यहाँ पे डिलीवरी पोजीशन भी देख सकते हैं, यहाँ तेईस परसेंट उन्नीस सितंबर को, फिर यहाँ पच्चीस परसेंट, बाईस परसेंट, सैंतीस परसेंट, तो पचास परसेंट प्लस डिलीवरी नहीं उठाई जा रही है, उस चीज़ को ध्यान में रख सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं जो तेरह जुलाई का यहाँ पे है कि जो IREDA है वो क्या जून 2024 के हिसाब से जो क्वार्टरली है उसमें 1500 करोड़, पहले कहाँ 1100 करोड़ का था जिसको इंक्रीज करके 1500 करोड़ पे गई है अपना इनकम। और फर्दर देख सकते हैं एनुअली में भी दो सौ पंचानवे करोड़ का था जिसको तो तीन सौ चौरासी करोड़ के ले गई है। तो यहाँ पे भी तो बेहतर दिख रहा है। फर्दर ये भी हाँ बाईस जून, जून का भी देख सकते हैं, IREDA successfully raise पंद्रह सौ crore through issuance bond, bond issue करके 1500 करोड़ रेज किया है कंपनी ने, फिर उसको एनर्जी के सेक्टर में डिस्ट्रीब्यूट करेगी। वही देख सकते हैं यहाँ पे the bond issuance consistent based on issue 500 crore green so option 1000 crore, वो भी कंपनी ने किया है। और यहाँ न्यूज में भी देख सकते हैं जो इसने क्यूआईपी ला रही है उसमें अलाउड डिल्यूशन करेगी सेवन परसेंट का, उसमें स्टेक सेल करेगी अपना, और उसमें पैंतालीस सौ करोड़ का क्यूआईपी लेने का प्लान है इसमें। यहाँ दोस्तों ये एनुअल रिपोर्ट है, इसमें भी बहुत कुछ डाटा होता है जिसे आप स्टडी करके कंपनी पे एक, कंपनी पे आपको अंडरस्टैंड हो पाएगी कंपनी का बिजनेस प्रोफाइल। तो उसे आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें, वहाँ पे डाटा शेयर किया जाता है ताकि आप लाभान्वित हो पाएँ। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं कंपनी मल्टीपल अचीवमेंट है, जो लास्ट अपग्रेडेड स्कीम इस तरह से नवरत्न में आई है और अलग-अलग यहाँ पे अपना अचीवमेंट वो कंपनी बता रही है। एनुअल रिपोर्ट में देख सकते हैं vision for the future outlook India green financial sector में क्या कंपनी कर रही है। तो यहाँ देख सकते हैं छियालीस लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट कंपनी कर रही है, पच्चीस दो हज़ार पच्चीस तक का इसमें प्लान है। और इसमें देख सकते हैं क्या क्या है कंपनी कर रही है यहाँ पे। जो पचास उसका है सोलर पावर का, उसमें रूफ टॉप सोलर के थ्रू प्रोवाइड करेगी, तीन सौ यूनिट बिजली फ्री देगी। और इस तरह से अलग-अलग सेक्टर में जैसे ये देख सकते हैं पीएम कुसुम अप्रूव हुआ है और उसमें भी छियालीस लाख पंप्स इंस्टॉल करेगी सोलराइज के थ्रू। इस तरह से कंपनी अभी जितनी स्ट्रीट लाइट है वहाँ पे प्लान कर रही है जो गवर्नमेंट है कि वो सारे जगह। अब इसमें भी देख सकते हैं जो ये है एन टी पी सी और एन एच पी सी, इस तरह से ये लोगों को पचास सोलर पावर, ये क्या जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं, जितने भी इस तरह से संस्थाएं हैं, उन सबके सोलर टॉप के रूफ टॉप के लिए इनके थ्रू जाने का बोला गया है। तो उस चीज़ को भी ध्यान में रख सकते हैं। अब फर्दर यहाँ भी देख सकते हैं कंपनी मतलब गवर्नमेंट पूरा सपोर्ट कर रही है सब्सिडी वगैरह दे करके, ताकि पूरी की पूरी तरह से Green energy पे जाया जा सके। यहाँ भी देख सकते हैं जो deployment one thousand solar street lighting system Siddharthnagar UP में, और इस तरह से अलग-अलग जगह पे टेम्परेरी सोलर पावर के थ्रू इस्तेमाल Green energy को बढ़ावा दिया जा रहा है। दोस्तों एनुअल रिपोर्ट पढ़ें और स्टडी करें। यहाँ देख सकते हैं इंस्टॉल किया ये लाइटिंग का, और फर्दर देख सकते हैं supply medical equipment government hospital, ये सारे पे स्कूल जो गवर्नमेंट के हैं वो सारे पे जो है आप यहाँ पे सोलर के थ्रू किया जाएगा। फर्दर देख सकते हैं सोलर सप्लाई क्या PV system government schools hostels और इस तरह से अलग-अलग जगहों पे इस स्कीम के तहत सोलरिंग किया जाएगा, जिससे बेनिफिट मिलेगा कंपनी को।
और फर्दर यहाँ भी ये सब सारा डाटा अवेलेबल है जिसको आप प्रॉपर स्टडी कर सकते हैं और लाभान्वित हो सकते हैं। यहाँ रिस्क मीटर में भी देख सकते हैं अभी high risk में दिखा रहा है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखें। फर्दर यहाँ टेक्निकल ट्रेंड में देख सकते हैं लॉन्ग टर्म में, लॉन्ग टर्म में कंपनी को बुलिश दिखा रहा है और वहीं शॉर्ट टर्म में देख सकते हैं शॉर्ट टर्म में कंपनी को बेयरिश दिखा रहा है। तो हो सकता है कि थोड़े समय में गिरावट आए कंपनी में, तो उस चीज़ से आपको डरना नहीं है, प्रॉपर स्टडी करना है। इन फ्यूचर जो जिस तरह का गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है कि इसको Green energy में पूरे से कन्वर्ट किया जाए सोलर पावर के थ्रू और विद्युत इसमें विंड एनर्जी के थ्रू, इस तरह से Green energy पे पूरे फोकस किया हुआ है, तो लॉन्ग टर्म में तो यहाँ पे बुलिश दिखा रहा है, बिल्कुल फ़ायदा हो सकता है। बट ये है कि आप एक सही वैल्यूएशन पे ही एंट्री करें, सुने सबकी करें अपनी, तो उस चीज़ को ध्यान में रखें। इस तरह से यहाँ इंडिया का मार्केट अभी काफ़ी बड़ा है, यहाँ से फॉरेन का इन्वेस्टमेंट भी आ सकता है और ये फॉरेन में भी हो सकता है यहाँ से सप्लाई किया जा सके। यहाँ पे गवर्नमेंट जो है वो प्रतिबद्ध है Green energy के फील्ड को बढ़ावा देने के लिए, तो उस चीज़ को आप ध्यान में रख सकते हैं। तो चैनल पर यदि आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आने से एक लाइक कर मुझे मोटिवेट भी कर सकते हैं। तो कमेंट बॉक्स में अपने महत्वपूर्ण सुझाव देना ना भूलें दोस्तों, अपनी राय जरूर रखें कमेंट बॉक्स में। तो वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और स्टॉक इन्वेस्ट की जानकारी के साथ। सो थैंक यू दोस्तों।